तो हलो दोस्तों कैसे हुआ आप सब and I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ही अच्छे होंगे तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ही 9 वाले 10 रुपे के नोटों के बारे में जिन में से मैं आज आप लोगों को बताऊंगा एक ऐसे नोट के बारे में जो की 9 वाले 10 रुपे के नोटों में सबसे महंगा बिकने वाला नोट है और अगर आपके पास वो नोट हुआ तो मैं आप लोगों को दूँगा डाइरेक्ट बायर का वाटसेप नमबर जिसके दौरा आप भी अपने नोटों को आसानी से बेच पाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप लोग नीचे दिये गया क्योंकि आपके लाइक सी इस चैनल को सपोर्ट करने का काम करते हैं तो चलिए अब जान लेते हैं उस नाव वाले सबसे कीमती नोट के बारे में तो दोस्तों ये 10 रुपे के नाव वाले नोट हमारे दिश में काफी लंबे समय से चलते चले आ रहे हैं जो कि एक रिकॉर्ड है किसी भी इंडियन नोट के डिशाइन का इतने लंबे समय तक चला जाने का लेकिन दोस्तों कुछ नए डिशाइनों के बाजार में आ जाने के वज़े से इस तरह के नाव वाले नोटों को 90 के दशक में बंद कर दिया गया था तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलि आईए जान लेतें नाव वाले सबसे कीमती नोट के बारे में तो दोस्तों उस नाव वाले सबसे रेर नोट का डिशाइन कुछ इस तरह का था यानि कि उसका साइज इस पुराने वाले नोट से काफी बड़ा था और उस नोट पर आप लोगों को सिगनेचर देखने को में लेंगे हवियार आई अंगर जी के जो की थे हमारे उस समय के RBI के गवर्नर और दोस्तों उस नोट की सबसे खास बात ये थी कि उसको हज यातरा के लिए बनाये गया था जिसको की उस समय हज पर जाने वाले यातरियों को दिया जाता था और उन नोटों पर आप लोग इस जगा पर देखेंगे तो यहाँ पर हज लिखा भी हुआ है और साथ ही उनकी एक पहचान ये थी कि उनके प्रिफिक्स में ह-e लिखा हुआ था लेकिन दोस्तों नोटों के पीछे की डिजाइन की बात करें तो उसका डिजाइन कुछ इसी तरह का था यानि कि उसके पीछे की तरफ बना हुआ था ऐसा एक नाव का चितर तो दोस्तों ऐसे नाव वाले 10 रुपे के हज इशू नोटों की जो आज के समय में UNC कंडिचन में कीमत है वो है 5 लाग से 7 लाग रुपे के बीच में और ये जानकारी एक 100% सची जानकारी है और अगर आपके पास भी है ऐसा कोई 10 रुपे का हज इशू नोट तो आप उस नोट की पूरी जानकारी नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं और मैं आपको दूँगा इस नोट के डाइरेक्ट बायर का वाटसेप नमबर जिसके दुआरा आप अपने नोट को भी बेच पाएंगे और दोस्तों अगर आपको कोई और भी सवाल है इनोटों से जुड़ा हुआ तो आप लोग उसको भी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप लोग इसे एक लाइक जरूर कर दें और इसको अपनी दोस्तों के साथ भी वाटसेप और फेसबुक पर भी जरूर शेयर करें और अगर आपने अभी तक इस चनल को सबस्क्राइब भी नहीं किया तो आप लोग सबस्क्राइब जरूर कर लें और साथ ही दबा दें उस बेल नोटिफिकेशन के बटन को ताकि आप लोगों को आगे भी हमारे चनल की वीडियोज मिलती रहें तो हमारी आज की इस वीडियो में इतना ही और आप सभी लोग खुश रहें सेफ रहें और सलामत रहें